RGPV Diploma के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करने की सीरीज़ के इस वीडियो में हम ईयर 2023 के कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं। और आज के इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन बी सॉल्व करेंगे। तो आज के इस वीडियो के लिए हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है एक्सप्लेन TokensInC या C में टोकन्स को समझाइए। तो अगर आपके सेमेस्टर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि C लैंग्वेज में टोकन्स को समझाइए, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन के इस आंसर को लाइन बाय लाइन समझना शुरू करते हैं। तो इस क्वेश्चन के जवाब में हम लिखेंगे, C भाषा में टोकन्स प्रोग्रामिंग की सबसे छोटी इकाइयाँ होती हैं। मतलब जब हम C लैंग्वेज में कोई प्रोग्राम लिखते हैं तो जो टोकन्स होते हैं वो उस प्रोग्राम में सबसे छोटी इकाइयाँ या सबसे छोटी यूनिट्स होती हैं। जब आप किसी C प्रोग्राम को लिखते हैं तो वह कई टोकन्स का एक सेट होता है। तो अगर हमने एक प्रोग्राम लिखा है तो उसमें बहुत सारे टोकन्स मौजूद होते हैं। प्रत्येक टोकन का एक विशेष अर्थ और उद्देश्य होता है। तो जितने टोकन हम यूज़ करते हैं सबका एक विशेष अर्थ और उद्देश्य होता है और कंपाइलर प्रोग्राम को समझने के लिए इन टोकन्स को पढ़ता है और जो हमारा कंपाइलर होता है प्रोग्राम को समझने के लिए इन टोकन्स को ही पढ़ता है। तो मुख्यतः C भाषा में छह प्रकार के टोकन्स होते हैं। तो चलिए हम बारी-बारी से सारे टोकन्स को समझते हैं। तो जो सबसे पहला टोकन C लैंग्वेज में यूज होता है उसको हम कहते हैं Keywords. ये प्री डिफाइंड शब्द हैं जिनका एक विशेष अर्थ होता है। तो Keywords वो वर्ड्स हैं जो कि पहले से डिफाइन किए गए हैं C लैंग्वेज में, इन्हें बदला नहीं जा सकता। C भाषा में 32 कीवर्ड होते हैं जैसे कि इंट, फ्लोट, रिटर्न, if आदि। तो C भाषा में टोटल 32 Keywords होते हैं जिनको पहले से ही डिसाइड कर दिया गया है और हम इनको बदल नहीं सकते। एग्जाम्पल के लिए अगर हमने एक प्रोग्राम लिखा है इंट मेन रिटर्न 0, तो यहाँ पे इंट और रिटर्न Keywords हैं। उसके बाद जो हमारे पास दूसरे तरह का टोकन है उसका नाम है Identifiers या पहचानकर्ता। ये प्रोग्रामर द्वारा दिए गए नाम हैं। मतलब पहचानकर्ता या Identifiers कौन देता है? प्रोग्रामर देता है, जो प्रोग्राम लिख रहा है। जैसे वेरिएबल्स, फंक्शन और एरेज के नाम। तो जब हम कोई वेरिएबल का नाम देते हैं या कोई फंक्शन का नाम देते हैं या कोई एरे को नाम देते हैं तो हम एक आइडेंटिफायर ही बना रहे हैं। इन्हें स्वयं परिभाषित किया जा सकता है। तो Identifiers को हम खुद ही परिभाषित करते हैं जो प्रोग्रामर्स होते हैं।
Identifiers का नाम अल्फ़ाबेट, डिजिट्स और अंडरस्कोर से बनता है। तो जब हम भी, जब भी हम आइडेंटिफायर बनाते हैं तो उसमें हम अल्फ़ाबेट यूज़ करते हैं, डिजिट यूज़ करते हैं और अंडरस्कोर यूज़ करते हैं, परंतु नाम डिजिट से शुरू नहीं हो सकता। तो जब भी आप आइडेंटिफायर बनाएं तो इस बात का विशेष ध्यान दें कि कोई भी आइडेंटिफायर का नाम डिजिट से शुरू नहीं होना चाहिए। वो शुरुआत चाहे तो अल्फ़ाबेट से आप कर सकते हैं, चाहे तो अंडरस्कोर से कर सकते हैं, डिजिट्स को आप बीच में या बाद में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम जब भी कोई आइडेंटिफायर का नाम लिखेंगे तो पहले हम डिजिट्स का यूज़ नहीं करेंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमने एज नाम का आइडेंटिफायर बनाया, यहाँ पे यहाँ पे हमने सैलरी नाम का आइडेंटिफायर बनाया जो कि फ्लोट टाइप का है, ठीक है। तो ये सब क्या कहलाते हैं, आइडेंटिफायर। इसके बाद जो हमारे पास तीसरे तरह का टोकन है वो है Constants. ये ऐसे मान या वैल्यूज़ हैं जो प्रोग्राम में परिवर्तित नहीं होते, तो कांस्टेंट को हम प्रोग्राम में बदल नहीं सकते। कांस्टेंट मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला इंटीजर कांस्टेंट, जैसे कि 10 माइनस फाइव, ये क्या है, इंटीजर कांस्टेंट है। इंटीजर वैल्यूज क्या कहलाती है, इंटीजर कांस्टेंट। उसके बाद है floating point constant. Floating point constant मतलब ऐसे नंबर जिनमें डेसिमल हो, फिर चाहे वो नंबर पॉजिटिव हो सकते हैं चाहे निगेटिव हो सकते हैं। उसके बाद है कैरेक्टर कांस्टेंट, जैसे कि स्मॉल ए या कैपिटल ए, स्मॉल जेड या कैपिटल जेड, जितने कैरेक्टर्स हैं वो सब क्या हो जाएंगे, कैरेक्टर कांस्टेंट। तो कांस्टेंट ये तीन तरह के होते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लीजिए कि हमने एक वेरिएबल बनाया पाई, जो कि इंटीजर टाइप का है, और उसको हमने कर दिया है कॉन्स्ट तरह का। कॉन्स्ट तरह का मतलब करने से क्या होगा कि अब हम अपने प्रोग्राम में पाई की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते। पाई की वैल्यू थ्री है तो पूरे प्रोग्राम में पाई की वैल्यू थ्री ही रहेगी। अगर हम कहीं इसको चेंज करने की कोशिश करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगी, एरर मिल जाएगी। उसी तरीके से ग्रेड नाम के वेरिएबल में हमने क्या रख दिया, ए, जो कि एक कांस्टेंट है, ठीक है। तो इसी तरीके से ये थ्री और ए जो है वो कांस्टेंट है। थ्री जो है इंटीजर कांस्टेंट है और ए जो है वो कैरेक्टर कांस्टेंट है। इसके बाद हमारे पास जो चौथे तरह का टोकन है वो है Operators. ये सिंबल्स हैं जो कैलकुलेशन, कंपैरिजन और अन्य कार्यों के लिए उपयोग किए जाते हैं। तो ये Operators जो हैं वो सिंबल्स हैं जो कि कैलकुलेशन, कंपैरिजन और अन्य कार्यों के लिए उपयोग किए जाते हैं। तो मुख्य Operators कौन-कौन से हैं? मुख्य Operators हैं हमारे अरिथमेटिक ऑपरेटर, जैसे कि प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड और मॉडुलस। उसके बाद रिलेशनल Operators कौन-कौन से हैं? Double equal to, not of, not equal to, less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, ये सब क्या है, रिलेशनल Operators हैं। उसके बाद लॉजिकल Operators में क्या आ जाएगा हमारे पास, एंड हो गया, और हो गया और नॉट हो गया। तो ये सारे Operators हैं जो कि टोकन का ही एक प्रकार है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि हमारे पास ये प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम में हमने अरिथमेटिक Operators और रिलेशनल ऑपरेटर का यूज़ किया है।
उसके बाद जो हमारे पास अगले तरह का टोकन है, अगले प्रकार का टोकन है, वो है Special Characters या विशेष चिन्ह। C प्रोग्रामिंग में कुछ विशेष चिन्ह है या विशेष कैरेक्टर्स हैं, Special Characters हैं, जिनका विशेष कार्य है। तो कुछ Special Characters हैं जिनका थोड़ा स्पेशल कार्य है, जैसे कि आपका ये करली ब्रैकेट। करली ब्रैकेट जब भी हम C प्रोग्राम में कोई ब्लॉक लिखेंगे तो उसकी शुरुआत और अंत में हमें करली ब्रैकेट लगाना पड़ेगा और स्टेटमेंट की समाप्ति में हमें सेमी कॉलन लगाना पड़ेगा और अगला अलग अलग वेरिएबल्स को अलग करने के लिए हमें कॉमा लगाना पड़ेगा और फंक्शन कॉल को करने के लिए हमें स्मॉल ब्रैकेट लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो ये क्या है, Special Characters हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे देखिए मेन फंक्शन हमने बनाया तो यहाँ हमने स्मॉल ब्रैकेट लगाया, हमने प्रिंटफ को कॉल किया तो हमने यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट लगाया, उसके बाद में हमने सेमी कॉलन लगाया स्टेटमेंट को एंड करने के लिए, यहाँ भी हमने सेमी कॉलन लगाया स्टेटमेंट को एंड करने के लिए, और ये ब्लॉक को शुरुआत करने के लिए करली ब्रैकेट और ब्लॉक को बंद करने के लिए करली ब्रैकेट। तो ये है हमारे पास Special Characters, ये भी एक तरह के टोकन्स हैं। इसके बाद जो हमारे पास छठवां और आखिरी तरह का टोकन है वो है Strings. ये कैरेक्टर्स का समूह होते हैं जो डबल कोट्स में लिखे जाते हैं। तो Strings जो होते हैं वो कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स होते हैं। तो बहुत सिंपल है इनको समझना, अगर डबल कोट्स के अंदर हमने कुछ कैरेक्टर्स लिखे हैं तो उसको हम स्ट्रिंग कहेंगे। जैसे यहाँ पे जॉन जो है एक स्ट्रिंग है, इसको हम स्टोर करने के लिए कैरेक्टर एरे बनाते हैं और उस कैरेक्टर एरे में हम इस स्ट्रिंग को स्टोर कर सकते हैं। तो इन सभी टोकन्स का सही उपयोग एक सटीक और प्रभावी प्रोग्राम लिखने में मदद करता है। तो जब भी हम C प्रोग्राम लिखते हैं तो हम इन्हीं टोकन्स को यूज़ करते हैं और इन्हीं टोकन्स को अगर हम अच्छे से यूज़ करेंगे, सटीकता से यूज़ करेंगे, तो हमें जो प्रोग्राम मिलेगा वो बहुत प्रभावी प्रोग्राम मिलेगा, ठीक है, इफेक्टिव प्रोग्राम मिलेगा। उसके बाद में हम कंक्लूजन लिख सकते हैं, निष्कर्ष लिख सकते हैं कि C प्रोग्रामिंग में टोकन्स वो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं जिनसे पूरा प्रोग्राम बनता है, मतलब टोकन से ही हम पूरा प्रोग्राम को बनाते हैं। कंपाइलर प्रोग्राम को टोकन्स के रूप में पढ़ता है और फिर उन्हें समझकर एग्जीक्यूट करता है। तो कंपाइलर क्या करता है, कंपाइलर पूरे प्रोग्राम को टोकन्स के रूप में ही पढ़ता है और फिर उन्हें टोकन्स को समझ के ही प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है। टोकन्स के सही उपयोग से ही प्रोग्राम की संरचना और कार्यप्रणाली निर्धारित होती है। तो टोकन्स अगर आप सही लिखेंगे तो ही आपका प्रोग्राम का स्ट्रक्चर और जो कार्यप्रणाली मतलब कार्य करने का तरीका होगा वो निर्धारित होगा। तो इस आंसर में हमने चर्चा की टोकन्स के बारे में और उनके प्रकार के बारे में। आई होप कि आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है इस वीडियो में तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट वीडियो में हम इस क्वेश्चन पेपर का नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।